स्वागत है आप सभी का मेरे चैनल colorfulplates पे। तो कुछ दिन पहले मैं घर गई थी, तो घर में जाते ही सबसे पहले मैं छत में जाती हूँ, तो छत पे ज़रूर देखती हूँ कि इस बार नया कौन सा फूल या फल जो है लगा है। तो इस बार हम लोग के जो अनार के पेड़ में ना छोटू सा एक फल आया था, वो स्पेशली देखने गई थी और काफ़ी फूल वगैरह भी जो है अनार में आया है। तो वो स्पेशली वो अनार का जो है फल देखने गई थी, छोटा सा ही हुआ था। और इसके बाद जो है मैंने देखा, अरे चने का साग, आज तो चने का साग ही बनेगा। तो बस मैं चने का साग जो है कैंची से तोड़ने लगी। <laughs> इतनी पतली पतली डंडियाँ थी, तो मैं फिर मैं कैंची से, एक्चुअली मैं कैंची लेके आई थी इसलिए ताकि गुलाब की जो डंडियाँ हैं वो काट सकूँ, लेकिन मैंने तो साग ही, मेरा दिमाग भी है ना, बस साग जो है वो कट करने लगी। तो बहुत सारा जो है साग चने का हो गया है। साथ ही साथ पालक का भी इस बार लगाया गया है, मेथी का लगाया गया है, धनिया वगैरह भी लगाया गया है। तो क्या आप लोग भी सर्दियों में ये धनिया, पालक, मेथी का साग वगैरह लगाते हैं? अगर लगाते हैं तो कमेंट में ज़रूर बताइएगा और मुझे ज़रूर बताइएगा कि क्या और मतलब कौन सी चीज़ें डालने से और अच्छे अच्छे मतलब पौधों में ग्रोथ आती है, ये ज़रूर बताइएगा। तो फ़िलहाल तो हम लोग जो है थोड़ा बहुत चाय पत्ती वगैरह खाद में यूज़ कर रहे हैं, कभी-कभी बाहर से भी खाद ले आया जाता है तो वो यूज़ कर रहे हैं। तो आप लोग मुझे शेयर कीजिएगा क्या-क्या आप लोग खादों डालते हैं, अगर आप लोग भी gardening करते हैं तो क्या-क्या डालते हैं वो बता दीजिएगा हम लोगों को, तो हम लोग भी वैसा ही करेंगे, ठीक। और इसी तरह से मैंने सारे जो है चने के साग तोड़ लिया गया है और साथ ही साथ चने का साग, दाल वगैरह भी बनाया गया था, सिंपल खाना बनाया गया था। थोड़ा बहुत फूल भी आए हैं पेड़ में, थोड़ा बहुत आया है फूल। अभी गेंदे का फूल तो उतना ज़्यादा नहीं लगाया गया है, थोड़ा बहुत लगाया गया है, वरना हर विंटर में गेंदे का फूल बहुत लगाया जाता है। तो थोड़ा बहुत लगाया गया, थोड़ा बहुत नहीं लगाया गया, और ख़रीद के लाएंगे तो फिर लगा देंगे। तो वीडियो छोटा सा था, अच्छा लगेगा तो प्लीज़ सब्सक्राइब करके जाइएगा और नेक्स्ट वीडियो का इंतज़ार कीजिएगा। तब तक के लिए बाय बाय, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।